गाइस, राशि की पहली झलक को लेकर सब कोई है बेचैन। जी हां, आखिर किस तरह से आएंगी राशि नजर sathiya 2 में? तो वहीं कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जहां पर खबरें ऐसी आ रही हैं कि Kokilaben यानी रूपल पटेल और देवोलीना दोनों कर रही हैं शो से एग्जिट, वहीं राशि एंट्री ऐसे में क्या हो सकती है। सो हाँ, ये पॉइंट है और ये भी एक बड़ा सवाल है जहां पर जैसे बताया जा रहा है कि sathiya 2 कई सारे सवाल लेकर आया है। सो ऐसे में सवाल पर सवाल तो करने बनते हैं क्योंकि किसी भी सवाल का क्लियर जवाब नहीं मिल पा रहा है। क्या रूपल पटेल और देवोलीना सच में शो से एग्जिट करेंगी या फिर नहीं? जैसा कि आप जानते होंगे, गोपी काका की याददाश्त आ चुकी है वापस और वो अपने अहम के किरदार में वापस आ चुके हैं। सो ऐसे में यह भी खबरें निकल कर सामने आ रही हैं कि अब ये मोदी परिवार पूरा हुआ। सो ऐसे में ये परिवार अब शो से एग्जिट कर देगा और चलेगी देसाई परिवार पर ये कहानी आगे बढ़ेगी। सो ऐसे में यही खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि मोदी परिवार की एग्जिट बहुत जल्द होने वाली है। लेकिन आपको बता दें, बहुत जल्द अभी हाल ही में बात की थी मीडिया वालों ने मोहम्मद नदीम से, जो कि अहम का किरदार निभा रहे हैं, तो उन्होंने बताया था कि इस बारे में उन्होंने अभी तक मेकर्स से नहीं सुना है, ये सिर्फ खबरें सुनने में आ रही हैं। सो उनके बताए हुए मुताबिक कि इस बात में हो सकता सच्चाई ना भी हो। जी हाँ, तो खबरों में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं ये तो नहीं कहा जा सकता है, सिर्फ ऐसी अफवाहें भी हो सकती हैं या फिर सच भी हो सकता है। सो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि हो सकता है देवोलीना और रूपल पटेल अभी शो से ना जाएं और ये शो में लगातार वो बनी रहें और साथ ही साथ मोदी परिवार में हो जाए एंट्री राशि की भी। बहुत जल्द हो सकता है, जो भी होना होगा। राशि के साथ साथ अगर राशि की एंट्री होती है तो जिगर की भी एंट्री होनी ही चाहिए, क्योंकि राशि और जिगर एक दूसरे के बिना अधूरे हैं और sathiya 2 राशि के बिना अधूरा है। सो ऐसे में इन सब की एंट्री होनी चाहिए पूरी तरह से। राशि की एंट्री को लेकर काफ़ी लोग बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं। आपको बता दें, राशि पहले साथिया फर्स्ट में इसलिए उन्होंने साथिया फर्स्ट को क्विट किया था क्योंकि वो ऑन स्क्रीन दो दो बड़े बड़े बच्चों की मां नहीं बनकर दिखाना चाहती थी। जी हाँ, वो ऐसा किरदार नहीं निभाना चाहती थी, सो इसलिए उन्होंने शो से एग्जिट किया था। तो अगर वो राशि के कैरेक्टर में वापस आ रही हैं तो जैसा कि अभी तक sathiya 2 में देवोलीना की भी दोनों बेटियां नहीं दिखाई गई, तो ठीक वैसे ही तोलू मोलू भी नहीं दिखाए जाएंगे, सिर्फ राशि की एंट्री होगी। सो कितना ज़्यादा एक्साइटेड है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूलना। Thank you for watching.